साथ ही मैं आप सबको एक छोटी सी जानकारी दे देता हूं, और वो विधान तो बहुत सरल है लेकिन संकट हटता है बड़े से बड़े। विधि है साधारण, आपके घर की दहली की मिट्टी को लेना है, पक्का मकान है तो धूल लेना है, धूल जो दिन भर की धूल होती है, और शाम काल में उसको झाड़ना नहीं है, सुबह की मिट्टी लेना है। शाम काल में कभी भी झाड़ू नहीं मारना चाहिए घर में, सूर्यास्त से पहले मान लो, सूर्यास्त आने के बाद दहली नहीं झाड़ना चाहिए क्योंकि आपकी लक्ष्मी जाती है। तो वही धूल सुबह लेकर के दहली पे खड़े होकर के सात बार ओम हराम ह्रीम ह्रूम फट कुरु कुरु स्वाहा इस मंत्र को बोल करके दक्षिण दिशा में फूंक दीजिए और हाथ को फटकार दीजिए। मैं आपको कहता हूं बड़ी से बड़ी संकट बाधा प्रेत बाधा उसी क्षण तुम्हारे घर से निकल जाएगी। कैसे भी भूत बाधा प्रेत बाधा हो, पचास बाधा हो, लेकिन इतना ध्यान रखिए, महीने दो महीने साल डेढ़ साल दो साल में किसी अच्छे गुरु से भी परामर्श कर लेना बाद में, तो परमानेंट हमेशा के लिए तुम्हारा मकान बंधन हो जाएगा। ये तो मैं तत्कालीन बड़े हॉस्पिटल तक पहुंचने के लिए औपचार बता दिया है। कैसा भी संकट हो, कैसी भी बाधा हो, कैसी भी मूठ हो, कैसे भी जादू टोना के नाम पर कोई भी धंध फंद हो, आपका कैसा भी भ्रम हो, तत्काल उसी भ्रम में रोक लग जाएगी और तत्काल आपको लाभ मिल जाएगा, दशा सुधर जाएगी, तो आप अंधकार में नहीं पड़ोगे और प्रकाश की दशा पकड़ लोगे। ये साधारण है, मंत्र सिद्ध नहीं करना है। ये मंत्र दिया जा रहा है पंडोखर धाम से, ये सब स्वतः ही कार्य करने वाले पवित्र मंत्र हैं। यदि आपने कहीं इनके नाम से पांच हजार, दस हजार, ग्यारह हजार, एक सौ आठ बार जप कर लिया, उसका दशांश हवन कर दिया, तो, तो फिर बहुत बात ही अलग हो जाएगी, और नहीं तो इतना ही कह के कर लेना, आपका काम हो जाएगा।